हो गया।
नमस्कार, मेरे यूट्यूब चैनल sushma apni rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने कोई रेसिपी की वीडियो लेकर नहीं आई हूँ। आज का दिन मेरे जीवन का विशेष दिन है, जो आपके साथ celebrate करने आई हूँ। आज का वीडियो एक थैंक यू वीडियो है और मैं आप सभी को थैंक यू बोलना चाहती हूँ, क्योंकि यह मेरा अचीवमेंट आप लोगों के बगैर संभव नहीं होता। जी हाँ, आज मेरे चैनल ने हज़ार Subscriber का पहला पड़ाव पार कर लिया है और यह सब आप सभी के सहयोग से ही हुआ है। आप हमारी वीडियो देखते हैं, लाइक कमेंट करके हमारा उत्साह बढ़ाते हैं, तो यह celebration भी आपके साथ ही celebrate करना चाहती हूँ। बहुत लोगों को लग रहा होगा एक हज़ार Subscriber इसमें बड़ी क्या बात है, तो मैं कहना चाहूँगी कि मेरे पहले एक हज़ार Subscriber आप ही हो, पहला पड़ाव तक ले जाने वाले आप ही लोग हो, तो यह celebration भी आपके लिए ही है। अब आगे जो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वो चैनल की Journey को आगे ले जाने वाले होंगे, पर मेरे चैनल की नींव का पत्थर तो आप ही हो। आज से लगभग ढाई साल पहले जब मैं ये चैनल शुरू की थी तब कुछ सोची नहीं थी। मेरी यूट्यूब की Journey कब और कैसे शुरू हुई, आज मैं आप सब लोगों से शेयर करूंगी। बिहार औरंगाबाद के एक छोटे से गांव नवीनगर टंडवा से हूँ। बचपन से लेकर कॉलेज का सफ़र झारखंड ज़िला रामगढ़ के कोलफील्ड सौंदा में हुई। फिर शादी हजारीबाग में हुई और शादी के बाद मुंबई चली आई। कभी सपने में भी नहीं सोची थी कि हमारे ज़िंदगी का अगला पड़ाव मुंबई महानगर में होगा। तीन साल पहले तक हमें नहीं पता था कि एक दिन मैं Youtuber बनूंगी, हमारा अपना खुद का चैनल होगा। आज तक दूसरों की वीडियो मैं यूट्यूब पर देखती थी, पर एक दिन ऐसा भी आएगा कि लोग मेरी वीडियो यूट्यूब पर देखेंगे। मेरे परिवार में हस्बैंड और दो बेटे हैं। छोटे बेटे के कहने पर ही यूट्यूब चैनल शुरू की। मेरा बेटा बोला, तुम खाना तो बहुत टेस्टी बनाती हो, तो तुम अपना वीडियो यूट्यूब पर डाला करो। आज तक तुम दूसरों की यूट्यूब वीडियो देखती आई हो, एक दिन ऐसा भी आएगा कि लोग तुम्हारी वीडियो यूट्यूब पर देखेंगे। चूँकि मैं एक हाउसवाइफ हूँ तो बेटे की बात सुनकर बहुत अच्छा लगा, पर मन बोला मुझसे यह नहीं हो पाएगा, क्योंकि खाना बनाना और खाने बनाने का वीडियो दो अलग-अलग काम है। मैं अपने आप को तैयार नहीं कर पा रही थी। फिर उसने अपने दोस्त की मम्मी जो Youtuber हैं उनका वीडियो दिखाया, तो हस्बैंड और बेटे के बहुत रिक्वेस्ट करने पर पहली वीडियो मटर कचौड़ी की बनाई और मेरे बेटे ने मेरे लिए यूट्यूब अकाउंट क्रिएट करके उसे अपलोड कर दिया।
ज़िंदगी का पहला वीडियो था, कुछ भी अनुभव नहीं था, पर दिल की बात बोलूँ तो यूट्यूब पर हज़ारों वीडियो के मध्य में अपना वीडियो देखकर बहुत अच्छा लगा। शुरू शुरू में दूसरे वीडियो पर ढेर सारे लाइक कमेंट देखकर अपने वीडियो पर गिनती के लाइक और एकाध कमेंट देखकर मन निराश हो जाता था, पर परिवार के सहयोग और आप लोगों के सपोर्ट की वजह से Journey चलती रही और आज लगभग ढाई साल के बाद पहला पड़ाव प्राप्त की। तो जो नए Youtuber हैं उन्हें निराश होने की ज़रूरत नहीं है, मन लगाकर अपना बेस्ट देते रहिए, एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। और इस साल एकदम से समय बदला, लाइक कमेंट बढ़ने लगे, हज़ार Subscriber का माइलस्टोन छू ली। अब अगले साल 2021 में आप लोग के सहयोग से चैनल मोनेटाइजेशन का टारगेट रखी हूँ। मैं हरदम अपना बेस्ट देने की कोशिश करती रहूँगी। मेरे पहले साल में सौ Subscriber भी नहीं थे, दूसरे साल ढाई सौ के लगभग Subscriber हुए। मैं लगी रही। इस बीच परिवार और मित्रों का पूरा सहयोग मिलता रहा। मैं सभी मित्रों को धन्यवाद देती हूँ, खासकर facebook से बने मित्र खदया टंडवा चतरा झारखंड के रहने वाले Youtuber योगेंद्र महतो जी का, जिन्होंने बीच बीच में हमारे वीडियो की क्वालिटी और प्रेजेंटेशन के लिए अपना बहुमूल्य सहयोग देते रहे। जैसे थंबनेल कैसे बनाना चाहिए, पोस्ट में टैग कैसा होना चाहिए। तो योगेंद्र जी आपको मनपूर्वक आभार और धन्यवाद। मेरे हस्बैंड के मित्र मोहन चौक सिंगो गुमकी गिरिडीह के रहने वाले विजय यादव जी को भी दिल से धन्यवाद देती हूँ, और जिन्होंने अपने सारे मित्रों और रिश्तेदारों को मेरा चैनल देखने और सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित किए। कल की ही बात है, मैं अपने 1000 Subscriber पूरे होने का बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी कि अचानक व्हाट्सएप पर facebook मित्र झारखंड बड़का गांव बलिया खराटी के रहने वाले उपेंद्र जी का एक मैसेज आया कि भाभी जी आपके 999 Subscriber हो गए हैं और 1K होने वाला Subscriber हम ऐड कर दिए हैं। फिर उन्होंने मेरे चैनल का 1K Subscriber का स्क्रीनशॉट भेजते हुए बिग कॉन्ग्रेचुलेसन भाभी जी का मैसेज किए। उनका उत्साह देखकर मैं और भी उत्साहित होकर एकदम भावुक हो गई और फिर तभी निर्णय ली कि मुझे अपने सभी दर्शकों और सब्सक्राइबरों का धन्यवाद देना चाहिए। मेरी एक प्यारी दोस्त के बगैर celebration तो अधूरा ही है। वह चेन्नई में रहती है। मेरी नई वीडियो अपलोड होते ही कुछ ही घंटों में लाइक कमेंट करके मेरा उत्साह बढ़ाती है एवं अपने facebook और व्हाट्सएप पर मेरे वीडियो का लिंक शेयर करती है। उसे भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद देती हूँ। मेरे सभी परिवार के लोग जिन्होंने मेरे वीडियो को शेयर करके मेरा उत्साह बढ़ाया, उन्हें भी दिल से आभार धन्यवाद देती हूँ। मेरे छोटे बेटे उत्कर्ष को भी बहुत बहुत प्यार, जिसकी बदौलत आज इस चैनल का अस्तित्व है। सभी वीडियो रिकॉर्डिंग करना, एडिट करना मुझे उसी ने सिखाया और आज तक वही रिकॉर्डिंग करके एडिटिंग कर रहा है। मैं अभी सीख ली हूँ। अंत में मेरे हस्बैंड, जिनके सहयोग और समर्थन के बगैर यह संभव ही नहीं होता, उनको भी धन्यवाद। आज खुशी का मौका है और मैं अपने आप को आप लोगों के संग बांटने से रोक नहीं पाई। एक बार फिर से मेरे सभी चाहने वाले दर्शकों एवं Subscriber को दिल से धन्यवाद।